हेलो, Hasan law study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं संविदा की परिभाषा के बारे में। संविदा की संविदा की परिभाषा के बारे में, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट के डेफिनेशन के बारे में और उसके तत्व एवं तत्व के बारे में, ठीक, कॉन्ट्रैक्ट के बारे में। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें, कमेंट भी किया करें। देखिए, आम भाषा में कहें, साधारण बोलचाल की भाषा में कहें तो ये जो संविदा होती है उसे हम कहते हैं समझौता। दो व्यक्तियों के बीच में कुछ कार्य करने या ना करने का कोई समझौता। वैसे भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा दो जा, भारतीय संविदा अधिनियम संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा दो जा, ठीक, दो जा इंग्लिश में कहें तो टू एच, टू एच में संविदा को परिभाषित किया गया है, ठीक है, संविदा को संविदा को परिभाषित किया गया है। क्या कहा गया, क्या कहा गया देखिए, ये कहा गया विधि द्वारा परिवर्तनीय करार संविदा है। विधि द्वारा परिवर्तनीय करार संविदा है, इतनी बात कही गई है। यानी कि जो विधि द्वारा परिवर्तनीय होगा वही करार संविदा होगी, ठीक, वही करार संविदा माना जाएगा जो जो करार विधि द्वारा परिवर्तनीय है। जैसे अगर कोई दावत आपकी करे कि शाम की आपको दावत है, ये करार मतलब ये बात आपने स्वीकार कर ली, ये करार हो गई बात, शाम को आप आएंगे और आप ना आए, ना आए तो कोई संविदा का उल्लंघन थोड़ी हुआ। क्यों? क्योंकि ये विधि द्वारा परिवर्तनीय नहीं है कि कोई दावत में नहीं आया तो हम विधि द्वारा कोई परिवर्तनीय कराएंगे तो क्यों नहीं आए, तुमने संविदा क्यों उल्लंघन किया। करार तो हुआ, ठीक, लेकिन विधि द्वारा परिवर्तनीय नहीं है, इसलिए संविदा नहीं माना जाएगा, ठीक है। दूसरा, करार क्या होता है ये भी देखिए। करार देखें, करार की परिभाषा भी दी है। करार की परिभाषा संक्षेप में है। करार की परिभाषा धारा दो डा डा कहते हैं, इंग्लिश में ई कहते हैं, टू ई, टू ई में, ठीक है, सेक्शन टू ई में इसे परिभाषित किया गया और कहा गया है कि एक दूसरे के लिए, ठीक, एक दूसरे के लिए प्रतिफल होने वाली प्रत्येक प्रतिज्ञा, ठीक है, एक दूसरे के लिए, माने दोनों पक्षकारों को एक दूसरे के लिए प्रतिफल होने वाली प्रत्येक प्रतिज्ञा और प्रत्येक प्रतिज्ञा का संवर्ग करार, यानी उसका भाग संवर्ग करार कहलाता है, ठीक, करार होता है। ये परिभाषा करार की दी गई है। धारा दो खा में देखिए, धारा दो खा में, ठीक है, दो बी, टू बी, दो खा में क्या कहा गया है कि जबकि वह व्यक्ति जिससे प्र, प्रस्थापना की जाती है, जिसके प्रति अपनी अनुमति संज्ञात करता है, मतलब किसी व्यक्ति के समक्ष हम कोई प्रस्तावना रखते हैं, कोई वस्तु खरीदने के लिए, कोई संविदा करने के लिए, तो उसके प्रति अपनी अनुमति संज्ञात करने के लिए, मतलब उससे अनुमति लेने के लिए, लेने के लिए जब प्रस्तावना की हमें स्वीकृति प्राप्त हो जाती है, जो प्रस्तावना हमने किसी की, किसी से की है कि आप हमारा मकान खरीदेंगे, तो ये प्रस्तावना हो गई, रख दी उसके सामने, उसका जवाब आएगा, प्रत्युत्तर आएगा, तो उसका जो भी जवाब आएगा प्रस्तावना का, प्रतिग्रहिता का, प्रतिग्रहित आएगा, तो वो स्वीकृति कहलाएगी, ठीक, वही स्वीकृति एक प्रतिज्ञा बन जाती है, ठीक, प्रत्येक संविदा में प्रतिज्ञा बन जाती है, प्रत्येक संविदा में करार होता है। अभी समझिए, प्रत्येक संविदा में, हर एक संविदा, प्रत्येक संविदा में करार होता है, ठीक, ये सच लाइन है। और इसी लाइन को देखिए, लेकिन प्रत्येक करार संविदा नहीं होती है, प्रत्येक करार संविदा नहीं होती, ठीक। अगर संविदा है वहाँ करार जरूर होगा, लेकिन जहाँ करार है वहाँ ज़रूरी नहीं संविदा हो। मैंने कहा खाने के लिए डिनर पर हमने किसी को इनवाइट किया, समझौता, आपस में समझौता हो गया कि हाँ शाम को आएंगे, ठीक है, लेकिन वो करार संविदा नहीं है, ठीक, लेकिन हर एक संविदा में करार ज़रूर है। इसमें एक केस है कि गाजियाबाद विकास प्राधिकरण, गाजियाबाद विकास प्राधिकरण, ठीक है, प्राधिकरण वर्सेस भारत संघ, वो इसी संविदा से संबंधित केस है। अब आगे देखिए, ये कहा गया कि विधि द्वारा परिवर्तनीय होने के लिए जो करार है उसकी शर्तें क्या हैं। करार की शर्तें क्या देखिए, करार की शर्तें देखिए क्या हैं। पहली शर्त क्या है, धारा दस के अनुसार के अनुसार करार करने की शर्तें, मतलब संविदा के लिए जो करार होता है उसकी शर्तें क्या हैं। पहली शर्त क्या है? पहली शर्त ये है कि पक्षकार होंगे वो सक्षम होंगे, सक्षम पक्षकार होने चाहिए। ठीक, पक्षकार से मतलब है जो सक्षम पक्षकार हैं उससे मतलब ये है कि अवयस्क ना हो, क्योंकि अवयस्क द्वारा की गई संविदा शून्य कहलाती है। पागल व्यक्ति ना हो, पागल व्यक्ति भी संविदा करने के लिए सक्षम नहीं है। विदेशी व्यक्ति भी संविदा करने के लिए सक्षम नहीं होता है। लेकिन कौन-कौन लोग सक्षम है देखिए, बूढ़ा व्यक्ति सक्षम है, वो व्यक्ति जो पागल है लेकिन जिस समय वो ठीक है उस समय संविदा कर सकता है। पर्दा नशीन कोई महिला जिसकी आयु अठारह वर्ष वर्ष से अधिक है वो संविदा कर सकता है। वो वो बच्चा जो संरक्षण में है जिसकी आयु 21 वर्ष हो सकती है, 21 वर्ष हो चुकी है, क्योंकि वैसे तो वयस्क की जो आयु है वो 18 वर्ष है और संविदा कर सकता है, लेकिन अगर वो संरक्षिता में किसी गार्जियनशिप में है तो उसकी आयु 21 वर्ष की होगी। तो 21 वर्ष का अगर होगा तो वो संविदा कर सकता है। ये सक्षम पक्षकार माने जाएंगे संविदा करने के लिए। ठीक है, दूसरी चीज़ है जो करार है वो स्वतंत्र सहमति द्वारा लिया गया हो। करार स्वतंत्र सहमति, स्वतंत्र सहमति द्वारा। ठीक है, अब उसमें क्या होता है, कपट नहीं होना चाहिए, धोखे में डालकर, कपट में डालकर आप सहमति ले लें और संविदा कर लें इससे। ठीक है, घोड़ा कैसा है, मालिक घोड़े की कोई बिक्री हो रही है आपस में, कोई व्यक्ति अगर नहीं पूछता है, मतलब खरीदने वाला नहीं पूछता है कि घोड़ा कैसा है, ऐबदार है या नहीं है, तब ये संविदा ठीक मानी जाएगी। अगर वो पूछता है और बात छिपाई जाती है तो कपट में आएगा, और जब कपट में आएगा तो स्वतंत्र सहमति नहीं मानी जाएगी। प्रपीड़न ना हो, किसी को परेशान करके दबाव बनाकर किसी तरीके धमकी देकर कोई सहमति ले ली जाती है तो वो सहमति भी स्वतंत्र नहीं मानी जाती है, करार स्वतंत्र नहीं माना जाएगा तो संविदा भी नहीं होगी, धमकी में डालकर अगर सहमति ले ली जाती है। तीसरा कर देखिए, तीसरा में यह है कि जो करार है, करार के लिए प्रतिफल का होना आवश्यक है, प्रतिफल का होना आवश्यक। जब प्रतिफल का प्रतिफल का होना आवश्यक, जब प्रतिफल ही नहीं होगा तो फिर संविदा नहीं होगी। वो संविदा संविदा नहीं होती है जिसमें प्रतिफल नहीं होता है। बिना प्रतिफल के संविदा शून्य कहलाती है। ये संविदा अधिनियम की धारा 24 में भी कहा गया है। प्रतिफल का उद्देश्य विधिपूर्ण होना चाहिए। प्रतिफल का उद्देश्य विधिपूर्ण होना चाहिए, ठीक है। विधिपूर्ण उद्देश्य नहीं है तो भी प्रतिभा, तो भी संविदा शून्य मानी जाएगी, संविदा शून्य ही कहलाती है अगर प्रतिफल का उद्देश्य विधिपूर्ण नहीं है। प्रतिफल में कोई ऐसा अनैतिकता या विधि विरुद्ध कोई कार्य होता है तो वहाँ पर प्रतिफल, वहाँ पर संविदा शून्य होती है, प्रतिफल का उद्देश्य वहाँ विधिपूर्ण नहीं होता है। इसलिए विधि द्वारा शून्य घोषित किया जाना, अगर कोई भी संविदा, कोई भी करार, सॉरी संविदा नहीं करार, कोई भी करार अगर विधि द्वारा शून्य घोषित कर दिया है, ठीक है, विधि द्वारा शून्य घोषित कर दिया गया है तो भी संविदा नहीं हो सकती, ठीक, या नहीं मानी जाएगी। दूसरा, विशेष परिस्थितियों में, विशेष, वैसे मौखिक संविदा हो जाती है, ठीक है, संविदा मौखिक हो जाती है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में अगर आवश्यक है, आवश्यक है तो संविदा लिखित ही होगी, संविदा लिखित ही होगी, ठीक, लिखित ही मानी जाएगी, अन्यथा नहीं मानी जाएगी। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की संविदा की परिभाषा और तत्व के बारे में। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan law study के साथ।